दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल दो हज़ार में रिलीज हुई Ajay Devgan और Akshay Kumar की सभी फिल्मों के बारे में। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि Ajay Devgan ने साल दो हज़ार में दो फिल्मों में काम किया था, तो वहीं Akshay Kumar ने साल दो हज़ार में तीन फिल्मों में काम किया था। तो हम बात करेंगे इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Ajay Devgan की फिल्मों के बारे में। तो दोस्तों Ajay Devgan ने साल दो हज़ार में दो फिल्मों में काम किया था और इनकी पहली फिल्म रिलीज हुई थी साल दो हज़ार में दीवाने। ग्यारह अगस्त साल दो हज़ार में रिलीज हुई थी ये फिल्म। फिल्म को डायरेक्ट किया था हैरी बावेजा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को पम्मी बावेजा ने। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने सात करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में बारह करोड़ रुपए कमाए थे, लेकिन फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। उसके बाद साल दो हज़ार में Ajay Devgan की फिल्म रिलीज हुई थी राजू चाचा, उनतीस दिसंबर साल दो हज़ार में। फिल्म को डायरेक्ट किया था अनिल देवगन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को Ajay Devgan साहब ने। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने दस करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में बीस करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। अब दोस्तों Ajay Devgan की इन दोनों फिल्मों ने टोटल कितनी कमाई की थी अगर आपको मैं बताऊं तो बॉक्स ऑफिस इंडिया पर दोनों फिल्मों ने लगभग सत्रह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में बत्तीस करोड़ रुपए का कारोबार किया था Ajay Devgan की इन दोनों फिल्मों ने। चलिए अब बात करते हैं Akshay Kumar के बारे में। तो दोस्तों Akshay Kumar ने साल दो हज़ार में तीन फिल्मों में काम किया था और इनकी पहली फिल्म रिलीज हुई थी साल दो हज़ार में Hera pheri, इकतीस मार्च साल दो हज़ार में। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रियदर्शन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को ए जी नाडियावाला ने। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने बारह करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में बाईस करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। उसके बाद साल दो हज़ार में Akshay Kumar की फिल्म रिलीज हुई धड़कन, ग्यारह अगस्त साल दो हज़ार में। फिल्म को डायरेक्ट किया था धर्मेश दर्शन ने और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चौदह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में सत्ताईस करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उसके बाद साल दो हज़ार में Akshay Kumar की तीसरी फिल्म रिलीज हुई थी खिलाड़ी चार सौ बीस, उनतीस दिसंबर साल दो हज़ार में। फिल्म को डायरेक्ट किया था नीरज वोरा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को केशु रामसे ने। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने छह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में दस करोड़ रुपए की कमाई की थी और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी।
तो दोस्तों अगर Akshay Kumar की परफॉर्मेंस देखी जाए साल दो हज़ार में तो तीन फिल्मों में काम किया और इनकी जो टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन होता है तीन फिल्मों का इंडिया में वो लगभग बत्तीस करोड़ रुपए हुआ और पूरे वर्ल्ड में उनसठ करोड़ रुपए हुआ, उनसठ करोड़ रुपए पूरे वर्ल्ड में तीन फिल्मों से कमाई की साल दो हज़ार में Akshay Kumar ने। तो यहाँ पे साल दो हज़ार में Akshay Kumar की परफॉर्मेंस अच्छी रही। लेकिन दोस्तों आपको इन सभी फिल्मों में Ajay Devgan और Akshay Kumar की कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगती है कमेंट में जरूर बताइएगा।